नमस्कार। केंद्र सरकार की घोषणा के पश्चात राजस्थान सरकार फाइनेंस डिपार्टमेंट की ओर से ऑर्डर जारी करते हुए डीए यानी कि महँगाई भत्ते बढ़ोतरी की घोषणा चार प्रतिशत बढ़ोतरी के साथ ही अब राज्य सरकार के कर्मचारियों को डीए पचास प्रतिशत की रेट से दिया जाएगा, जिसकी गणना उसके मूल वेतन यानी कि बेसिक से की जाएगी। इस वीडियो में हम समझेंगे कि जब हमारा डीए 50 प्रतिशत हुआ है तो उसके बाद में और कौन से भत्ते हैं जिसे बढ़ाए जाने का प्रावधान सेवंथ पे कमीशन में किया गया है और इसमें कौन कौन से भत्ते हैं वो बढ़ने वाले हैं पचास प्रतिशत डीए रेट होने के साथ ही। पहले इसको देख लेते हैं कि चौदह मार्च को इसकी घोषणा की गई है और इसमें एक चीज़ कही गई है कि आपका जो जनवरी यानी कि एक जनवरी से उनतीस मार्च तक का जो डीए है, वो आपको कैश में नहीं मिलेगा, बल्कि जीपीएफ में जमा होगा। जीपीएफ में अलग अलग इसकी तीन कैटेगरियाँ हैं, जो कर्मचारी 2004 से पहले के हैं, उनका जीपीएफ अकाउंट में सीधा जमा होगा। जो कर्मचारी 2004 से बाद के हैं, उनको जीपीएफ 2004 में करवाना है, और जो कर्मचारी ऑटोनोमस बॉडीज से है, पीएसयू है, बोर्ड से है, कॉरपोरेशन है, उस स्थिति में उन्हें जीपीएफ एसएबी जो इनका जो अलग अलग हेड है, उसमें इनको करवाना है। और इनका जो कैश पेमेंट है, वो दरअसल एक मार्च 2024 से दे होगा, जिस सैलरी का भुगतान एक अप्रैल को किया जाएगा। मार्च माह की सैलरी का भुगतान एक अप्रैल को किया जाएगा। अब हम बात करते हैं सेवंथ पे कमीशन, यानी कि सातवां सातवां वेतनमान जो लगा था, उसके अंदर एक प्रावधान किया गया था कि जब सरकारी कर्मचारियों का डीए यानी कि महँगाई भत्ता जैसे ही 25 प्रतिशत हो जाएगा तो उसके बाद में उसके साथ ही उसका HRA बढ़ाया जाएगा। पहले हमारा जो HRA है, वो आठ, सोलह और चौबीस प्रतिशत था, जिसे 25 प्रतिशत डीए होने के बाद में 9, 18 और 27 कर दिया गया था। इसी क्रम में एक और चीज कही गई है कि जैसे ही कर्मचारियों का डीए 50 प्रतिशत हो जाएगा तो उसके बाद में इनका जो एच HRA है वो 10, 20 और 30 प्रतिशत वो सिटी के अनुसार तय होगा। आपका जो पोस्टिंग प्लेस है वो कहाँ पे, उसी के आधार पर तय होगा कि आपको जो HRA रेट है वो किस रेट में दी जाएगा। वो सिटी की अलग अलग कैटेगरीज निर्धारित की गई पूर्व में ही, उसी के आधार पर ये तय किया जाता है। अब दरअसल डीए हमारा पचास प्रतिशत हो चुका है। अब इसके बाद में हमारे डीए की घोषणा फाइनेंस डिपार्टमेंट की ओर से हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में जल्द ही राज्य सरकार की ओर से इस प्रकार का कोई आदेश निकाला जाएगा, क्योंकि जिस प्रकार से पहले पचास पच्चीस प्रतिशत डीए हुआ था तो उसके बाद में हमारा आठ से नौ प्रतिशत HRA किया गया था, उसी क्रम में ये किए जाने का प्रावधान सेवंथ पे कमीशन में किया गया है। अब डिपेंड करता है सरकार के ऊपर कि इसको कब से दे देने का प्रावधान ये करते हैं या फिर नहीं करते हैं वो तो सरकार के ऊपर है, लेकिन ऐसा सेवंथ पे कमीशन में इस प्रकार का प्रावधान किया गया था। अगर ऐसा करते हैं तो प्रत्येक सरकारी कर्मचारी को एक प्रतिशत यानी कि उसके बेसिक का एक प्रतिशत हिस्सा है उसका सैलरी में इजाफा होने वाला है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।